आज शुरू कर रहे हैं लेसन नंबर 8। ये Honeysucle का है, 6th class NCERT। तो इसे हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे। तो देखते हैं कि क्या होता है। ये गेम ऑफ चांस नाम का लेसन है। इसमें हमें पता चलेगा कि एक बच्चा जो अपनी किस्मत को आजमाना चाहता है, यानी मौके का जो खेल होता है, किस तरह से हमारा होता है। Every year on the occasion of Eid there was a fair in our village. प्रत्येक साल हमारे गांव में ईद के अवसर पर मेला लगता था। Eid was celebrated only one day but fair lasted many days. Eid केवल एक दिन की होती है, परंतु मेला काफ़ी दिन लगता था। Tradesmen from far and wide came there with all kinds of goods to sell. वहाँ पर मेले में व्यापारी लोग नज़दीक से और दूर से सब जगह से प्रत्येक प्रकार का माल बेचने के लिए आते थे। You could buy anything from a small pin to a big buffalo. वहाँ पर आप मेले में एक छोटी सी पिन से लेकर के एक बड़ी भैंस, यानी सब प्रकार की चीज़ें आप खरीद सकते थे। Uncle took me to the fair. Uncle मुझे मेले में लेकर के गए। भैया who worked for us at home came with us. भैया जो हमारे लिए घर पर काम करते थे वो भी हमारे साथ चले। There was a big crowd at the fair. और मेले में बहुत बड़ी भीड़ थी। Uncle was leading us through the crowd when he met a few of his friends. Uncle हमें भीड़ में से ले जा रहे थे, तभी उन्हें अपने मित्र मिले, कुछ उनके अंकल के मित्र मिले। They wanted him to spend some time with them. और वे चाहते थे कि अंकल उनके साथ कुछ समय व्यतीत करे। Uncle asked me whether I would like to look around the fair with भैया टिल he come back. और अंकल ने मुझसे पूछा कि मैं कुछ देर मेले में इधर उधर घूमूं भैया के साथ जब तक कि वो वापस आए। I was happy to do that. मैं वो करने के लिए खुश था। Uncle warned me neither to buy anything nor to go too far out while he was away. Uncle ने मुझे इस बात में चेतावनी दी कि मैं ना तो कुछ मेले से ख़रीदूं और ना ही ज़्यादा दूर कहीं पर जाऊं। I promise that I would wait for him. मैंने उनसे वादा किया कि मैं उनके लिए इंतज़ार करूंगा। भैया and I went from shop to shop. भैया और मैं एक दुकान से दूसरी दुकान पर घूमते रहे। There were many things I would have to have like to buy, but I waited for uncle to return. मैं बहुत सारी चीज़ें खरीदना चाहता था, परंतु मैं अंकल का इंतज़ार करता रहा कि वो वापस लौटेंगे तब खरीदेंगे। Then we came to what was called the lucky shop. और फिर हम वहाँ पर एक दुकान पर आए जिसका नाम था लकी शॉप, यानी भाग्य की दुकान। The shopkeeper was Neither young nor old. Shopkeeper ना तो ज़्यादा बूढ़ा था और ना ही जवान। He was a middle aged man. वह एक अधेड़ा आयु का व्यक्ति था। He seemed neither too smart too lazy. और वह न तो ज़्यादा चतुर या ना ही ज़्यादा आलसी दिखाई दे रहा था। He wanted everybody to try their luck. वह प्रत्येक व्यक्ति को उनका भाग्य आजमाने के लिए कह रहा था। There were discs on the table with numbers from 1 to 10 facing down. वहाँ पर कुछ डिस्क रखी हुई थी, यानी तस्तरियाँ रखी हुई थी जो उल्टी थी, नीचे की तरफ मुंह किए हुए, और उन पर कुछ नंबर लिखे हुए थे, वो 1 से लेकर के 10 तक। All you had to do was to pay 50 paisa, pick up any 6 discs, add up the number on the disc and find the total. आपको जो कुछ भी करना होता था वो ये था कि 50 पैसे दो और फिर उनमें से कोई भी 6 डिस्क आप चुन सकते हो। 6 तस्त्रियों को चुनो और उनके ऊपर जो नंबर लिखा है उसको जोड़ करो, और जो जोड़ करोगे आप, the article marked with that number was yours. और जो आप जोड़ोगे, जो नंबर आएगा उस नंबर की जो भी वस्तु होगी वो आपकी हो जाएगी। An old man paid 50 paisa and selected 6 discs. एक बूढ़े व्यक्ति ने 50 पैसे दिए और एक 6 डिस्क का चुनाव किया, 6 तस्त्रियाँ उठाई उसने। उसने फिर उसके he added up the numbers on them and found the total was 15। उसने उनमें से 6 डिस्क उठा करके उनके नंबर जोड़े जो उसके प्राप्त हुए 15। He was given the article marked 15 और उसे जो 15 नंबर लिखे हुई वस्तु थी वो दे दी गई। Which was a beautiful clock, जो कि एक बहुत सुंदर घड़ी थी। But the old man did not want a clock. परंतु उस बूढ़े व्यक्ति को घड़ी नहीं चाहिए थी। The shopkeeper obliged him by buying it back for 15 rupees. और दुकानदार ने उससे वो क्लॉक, वो घड़ी 15 रुपये में वापस खरीद कर उस पर एहसान किया, कृतार्थ किया उसको। The old man went away very pleased. और वह बूढ़ा व्यक्ति खुश होकर के वहाँ से लौट चला। Then a boy a little older than I, और फिर एक लड़का जो मुझसे कुछ युवा था, बड़ा था, उसने कोशिश की, ट्राइड his luck, अपना भाग्य आजमाया। He got a comb worth 25 paisa. उसे एक 25 पैसे का कंघा मिला। The shopkeeper looked neither happy nor sad. Shopkeeper ना तो खुश दिख रहा था ना ही उदास। He bought the comb from the boy for 25 paise. उसने उस लड़के से वो कंघा 25 पैसे में खरीद लिया। The boy tried his luck again. He now got a fountain pen worth 3 rupee. और लड़के को एक बार फिर कोशिश की और इस बार उसे एक फाउंटेन पेन जो कि 3 रुपये का था वो मिला। Then he tried a third time and got a wrist watch worth 25 rupees. और फिर उसने तीसरी बार और कोशिश की और इस बार उसे 25 रुपये का एक कलाई वाली घड़ी मिली।
When he tried again he got a table lamp worth more than 10 rupee. फिर उसने एक बार और कोशिश की, तब उसे 10 रुपये का एक टेबल लैंप भी मिला। The boy was happy and went away with a smile and a good deal of cash. लड़का बहुत खुश हुआ और वह स्माइल अपने चेहरे पर लेकर के, मुस्कुराहट लेकर के बहुत से पैसे के साथ वहाँ से चला गया। I wanted to try my luck too. मैं भी अपना भाग्य आजमाना चाहता था। I looked at भैया, मैंने भैया की तरफ देखा। He encouraged me, उसने मुझे उकसाया यानी उत्साहित किया। I paid 50 paisa and took 6 discs. मैंने 50 पैसे का भुगतान करके 6 disc Lee. My number was not too good. मेरा नंबर ज़्यादा अच्छा नहीं था। I got 2 pencils. मुझे 2 pencil milli. The shopkeeper bought them from me for 25 paisa. और फिर दुकानदार ने वो पेंसिल मुझसे 25 पैसे में खरीद ली। I tried again, मैंने फिर से कोशिश की। This time I got a bottle of ink of also of little value. फिर मुझे एक इंक वाली यानी स्याही वाली बोतल मिली जिसका भी थोड़ा सा मूल्य था। The shopkeeper bought that too for 25 paisa. Shopkeeper ने वो भी 25 पैसे में वापस खरीद ली। I took a chance of the third time. मैंने तीसरी बार भी भाग्य आजमाया। Still luck was not with me. और इस बार भी मेरा भाग्य मेरे साथ नहीं था। I had hope of winning a big prize and continued to try my luck again and again. मुझे बड़े इनाम को प्राप्त करने की आशा थी, इसलिए मैं बार बार प्रयास करता गया। Paying 50 paisa each time, प्रत्येक बार 50 पैसे का भुगतान करते हुए। <clears throat> But every time I got a trifle. परंतु प्रत्येक बार मुझे बहुत ही कम पैसे की वस्तु मिलती। ट्रिफल मतलब छोटी छोटी कम मूल्य की वस्तु। At last I was left with only 25 paise. और अंत में मेरे पास केवल 25 पैसे बचे। Again the shopkeeper showed his kindness. और एक बार फिर दुकानदार ने अपनी दयालुता दिखाई। He said I could either play once more with 25 paise or settle the account then and there. और दुकानदार ने फिर दयालुता दिखाते हुए मुझे कहा कि मैं 25 पैसे के साथ भी खेल सकता हूँ एक बार, और फिर जीतने के बाद मैं अपना अकाउंट यानी अपनी राशि है वो अदा कर दूँ। I played again and the last 25 paisa also disappeared. मैंने फिर से खेला और इस बार भी मेरे 25 पैसे बचे हुए थे, वो भी मेरे गायब हो गए, यानी दे चुका था, वो काम नहीं आए।
People were looking at me, लोग मेरी तरफ देख रहे थे। Some were laughing at my bad luck, कुछ मेरे बुरे भाग्य की तरफ भाग्य पर हंस रहे थे। But none showed any sympathy, परंतु किसी ने सहानुभूति नहीं दर्शाई। Bhaiya and I went to the place where uncle had left us. भैया और मैं उस स्थान पर चले गए जहाँ पर अंकल ने हमें छोड़ा था। And waited for him to return, और फिर हमें उनके आने का इंतज़ार किया। Presently he came, और अंत में वो आ गए। He looked at me, उन्होंने मेरी तरफ देखा। एंड सेड, और फिर कहा, Rashid you look upset, what is the matter. Rashid तुम उदास दिख रहे हो, क्या बात है। I did not say anything. Bhaiya told him what had happened. मैंने उनसे कुछ नहीं कहा, भैया ने वो सब कुछ बताया जो हुआ था। Uncle was neither angry nor sad. Uncle ना तो गुस्सा थे और ना ही उदास थे। He smiled and patted me. वो मुस्कुराए और उन्होंने मेरी पीठ थपथपाई। He took me to the shop and bought me a beautiful umbrella, biscuits and sweets. वो मुझे दुकान पर लेकर गए और मुझे बहुत ही सुंदर सा एक अम्ब्रेला यानी छाता, बिस्कुट और कुछ मिठाइयाँ, and some other little gifts, और फिर कुछ छोटे छोटे उपहार भी मुझे खरीद कर दिए। Then we return home, और फिर हम घर लौट गए। Back home uncle told me that the lucky shopman had made a fool of me. और फिर घर पर अंकल ने मुझे बताया कि उस लकी शॉप वाले आदमी ने हमें मूर्ख बनाया था। No uncle, I said, it was just my bad luck. नहीं अंकल, ये तो मेरा केवल बुरा भाग्य था, दुर्भाग्य था। No my boy, said uncle. Uncle ने कहा नहीं मेरे बच्चे, it was neither good luck nor bad luck. यह न तो सौभाग्य था और न ही दुर्भाग्य था। But uncle, I said, I saw an old man getting a clock and a boy getting two or three costly things. परंतु अंकल, मैंने एक बूढ़े व्यक्ति को एक घड़ी प्राप्त करते हुए, एक लड़के को दो तीन बहुत ही महंगी महंगी चीज़ें प्राप्त करते हुए देखा। You don't know child, तुम नहीं जानते बच्चे। अंकल सेड, अंकल ने कहा, they were all friends of the shopkeeper. वो सभी दुकानदार के मित्र थे। They were playing tricks to tempt you to try your luck. वो केवल तुम्हें अपने भाग्य को आजमाने के लिए उकसा रहे थे, ललचा रहे थे। टेम्प्ट मतलब ललचाना, जाल में फंसाना। They wanted your money and they got it. वो तुम्हारे पैसे को लेना चाहते थे और वो उन्होंने प्राप्त कर लिया। Now forget about it, अब इसके बारे में भूल जाओ। And don't tell anybody of your bad luck or your foolishness. और अपने बुरे भाग्य, दुर्भाग्य के बारे में और अपनी मूर्खता के बारे में किसी को नहीं बताना। तो ये छोटा सा लेसन था दोस्तों आज का लेसन। होप कि आपको समझ में आया होगा। मेरे चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।